नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज हम अन्बॉक्सिंग करने जा रहे हैं Zebronic 2.0 Speaker यानी Zeb Warrior Rock and Roll एक्चली ये बहुत ही reasonable price पे available हैं 5 to 600 के अंडर में आपको ये मिल जाएंगे और आज हम इसका volume चेक करने वाले हैं especially ये मैंने मंगाया है मेरे laptop के लिए तो साथी साथ हम इसे open भी करते जाते हैं Zebronic 2.0 Speaker इसके अंदर volume control आपको दिया हुआ है AUX cable है और USB powered है हम पीछे भी एक बार देख लेते हैं So Ritik Roshan जी की branding है इसके उपर Zebronic for life यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके सारे features, specifications और package content One unit एक ही unit मंगाया है तो एक ही होगी यार कहां आप दो भेज़ दोगे So guys हम इसे साथी साथ open भी करते जाते हैं Actually lockdown में ये मुझे बहुत ही असानी से मिल गया So thanks to Amazon क्योंकि lockdown भी है और मैं कई सारे काम मेरे नहीं कर पा रहा हूँ मैं music सुनना चाहता हूँ तो music भी properly नहीं सुन पार हूँ क्योंकि मेरे laptop का जो sound है वो बहुत ही कम है So मुझे मेरे friend ने suggest किया था कि Zev Warrior is really good और 500-600 रुपे तक मैं मिल जाएंगी तो मैं आपको इसका price भी बताऊंगा हम इसका sound भी check करेंगी कि sound कैसा है और आप अपने घर पे इसे मंगा सकते हैं बहुत ही असानी से Amazon और Flipkart पर ये available है और ये हैं हमारे Zebronics सो मैं इस box को side में रख देता हूँ और ये हैं हमारे speakers चलिए हम इसे open कर लेते हैं Zebronics बहुत ही well-known company है computer world में और इसके जो system वगेरा आते हैं जैसे keyboard, mouse, सारी चीज़ें display, desktop, बहुत ही अच्छी quality के रहते हैं सो ये है हमारे Zebronics और ये है I think volume control के लिए दिया हुआ है यहाँ पे button और चलिए इसे connect करते हैं यहाँ पे आप ये देख सकते होंगे ये जो आपको white circle दिख रहे हैं ये actually LED light है और LED light normally अपने जो हिसाब से ही इसमें जलता है और इसके अंदर काश ऐसा होता कि इसमें थोड़ा सा music के साथ भी LED light work करता तो बहुत ही अच्छा लगता तो चलिए हम इसे connect कर देते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है इसका aux cable aux cable और USB powered यहाँ पे आपको USB दिया हुआ है और आप इसे connect कर सकते हैं इवन अपने mobile या घर पे अगर आप ऐसा कुछ speaker छोटा मंगाना चाहते हो 400-500 रुपे तक का तो 500 रुपीज में कोई बुरा नहीं है जैसे एक बार volume भी चेक करेंगे तो और ज़दा clarity हो जाएगी ये USB आप normally charger में लगा सकते हैं और ये अपने mobile के साथ connect कर सकते हैं तो और भी अच्छा है चलिए हम इसे एक बार connect कर लेते हैं ये मैंने मेरा USB connect कर दिया है और आप देख सकते हैं इसमें LED जलना स्टार्ट हो गया है ये अपने हिसाब से ही जलता रहेगा और ये मैं जो इसका AUX cable है वो मैं laptop के साथ connect कर देता हूँ ये मेरा AUX cable connect हो गया है हम एक बार इसका sound check कर लेते हैं कि sound कैसा है इसका और तो उससे थोड़ा सा idea लग जाएगा because multimedia के हिसाब से जैसा मैंने देखा था और इसका जो description है वो भी मैंने read किया था तो it's really good तो हम एक बार sound full करके देख लेते हैं कि sound फटता तो नहीं है so मैं एक बार music play कर देता हूँ sound तो बहुत अच्छा है मैंने अभी 50% play किया है एक बार मैं full कर देता हूँ देख तो फट तो नहीं रहा है sound मैं इसमें bass भी feel कर सकता हूँ चाहे मेरे को bass control करने के लिए इसमें तो कोई option नहीं है लेकिन फिर भी मैं इसमें bass feel कर सकता हूँ so it's really good अगर इससे related कोई सवाल है तो आप comment में मुझसे पूछ सकते हैं immediately I'll try to reply you और definitely I'll do it so thank you so much guys for watching this video मैं unboxing से related videos लाता रहता हूँ तो आप मेरे channel को subscribe कर सकते हैं आप video को like कर सकते हैं आपका like बहुत ही जदा motivation होता है हमारे लिए so thank you so much guys for watching this video have a wonderful wonderful day thank you